दोस्तो आज चैनाई सूपर किंग्स और राजिस्थान रोयल्स की टीम के बीच आईपियल का 37 मैच खेला जाएगा तो आज दोस्तो जानते हैं कि इस मैच में इन दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 क्या होगी और दोस्तो जानेंगे इस मैच में कौन से टीम का पलडा भारी है तो चलिए दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं जहां दोस्तो चैनाई की टीम का परदशन इस आईपियल में काफी भेतर रहा है लेकिन दोस्तो उनके सबसे महंगे खिलाडी बैनी स्टोक्स और दीपक चहर इस पूरे आईपियल में लिक्के दुक्के मैच खेल कर स्टेडियम के भार बैटे हुए हैं और जिन खिलाडिय उने ही चनाई को बड़ी बड़ी जीते दिलवाई है ऐसे में बैन इस टोक्स और दीपक चहर आज का मुकाबला भी शायदी खेलें ऐसे में दोस्तो इन दोनों ही टीमों के बीच इस आईपियल में एक और मैच खेला गया था और दोस्तो वो मैच राजिस्थान रोयल्स की चनाई का पलड़ा भारी है और चनाई की टीम इस समय काफी भैतर परदशन भी कर रही है क्योंकि चनाई की टीम इस समय पॉइंच टेबल में 7 में से 5 मुकाबले जीती है और उनके 10 पॉइंट है तो राजिस्थान की टीम ने अपने 7 में से 4 मैच जीते हैं और वो 3 मैच हा कर आ रही है तो चनाई की टीम अपने पिछले तीन लगातार मैच जीत कर यहां पहुंची है ऐसे में दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच आज का यह बड़ा मुकाबला जैपूर में खेला जाएगा और दोस्तों यह मैं सामको साड़े साथ बजे शुरू होगा वहीं दोस्त चड़ेजा और कप्तान महिंद सिंग धोनी मिडल और में बल्ले बाची करेंगे तो गेंद बाजी में मतेशा पतिराना महिश टिक्षणा तुशार देश पांडे और अकास सिंग चने की प्लेइंग 11 का हिस्सा बनते दिखाई देंगे तो दोस्तों आब बात करें राजिस करेंगे तो गेंद बाजी में जेसन होल्डर ट्रेंट बोल्ट संदीप शर्मा और विजुवेंद्र चहल राजस्थान रोयल्स की प्लेइंग 11 का हिसा बनते दिखाई देंगे और दोस्तों इस बड़े मुकाबले में इन दोनों ही टीमों की आज प्लेइंग 11 कुछ इस त देंगे होता है